यूपी में खुलेंगी छह प्राइवेट यूनिवर्सिटीज, प्रस्ताव को योगी सरकार की मंजूरी। यूपी के इन जिलों को मिलेगा तोहफा। मथुरा, फर्रुखाबाद, आगरा, गाजियाबाद और मेरठ विश्वविद्यालय खोले जाएँगे।
नमस्कार, मैं अनुष्का सिंह। उत्तर प्रदेश के युवाओं को अच्छी उच्च शिक्षा मिल सके, इसके लिए राज्य सरकार ने छह प्राइवेट विश्वविद्यालय खोले जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। cm yogi adityanath की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में मथुरा, फर्रुखाबाद, आगरा, गाजियाबाद में एक एक और मेरठ में दो विश्वविद्यालय खोले जाने पर मोहर लगी। उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने कहा कि विश्वविद्यालय के खोलने से छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सकती है। उच्च शिक्षा मंत्री ने कहा कि छोटे शहरों में निजी विश्वविद्यालयों के लिए राज्य सरकार कई तरह के इंसेंटिव देगी। इसके लिए राज्य सरकार जल्द नई पॉलिसी लाएगी। उन्होंने कहा कि कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री ने छोटे शहरों में निजी विश्वविद्यालयों के लिए पॉलिसी बनाने के लिए निर्देश दिए हैं। प्रदेश के जर्जर हो चुके पुराने एडेड माध्यमिक विद्यालयों की सूरत संवारने का रास्ता साफ हो गया है। प्रोजेक्ट अलंकार के तहत वर्ष 2022-23 के बजट में एडेड विद्यालयों के जीर्णोद्धार के लिए 2000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था। एडेड स्कूलों के लिए शर्त रखी गई कि जितने का निर्माण कार्य होगा उसकी 50% धनराशि उन्हें खुद उठानी होगी। ऐसे में सरकार के काफी प्रयास के बावजूद विद्यालयों ने प्रस्ताव नहीं भेजे। इसे देखते हुए सरकार ने मैचिंग ग्रांट में संशोधन का प्रस्ताव तैयार किया। इसे मंगलवार को मंजूरी दे दी गई। विद्यालयों को जो 25% मैचिंग ग्रांट देनी होगी, इसमें से भी सीएसआर और विधायक निधि से सहयोग लिया जाएगा। ऐसे विद्यालय जो 70 साल से अधिक पुराने हैं, उनका जीर्णोद्धार हो सकेगा। विद्यालय डीआईओएस के माध्यम से प्रस्ताव भेजेंगे। माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने स्तर से तीन चरणों में 40, 40, 20 के अनुपात में धनराशि जारी की जाएगी। एडेड माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों द्वारा सेवानिवृत्ति की उम्र में विकल्प न भरे जाने के बावजूद उनकी मृत्यु हो जाने पर परिवार को ग्रेच्युटी मिलेगी। शिक्षकों को 60 या बासठ साल में रिटायरमेंट का विकल्प भरना होता है। जो बासठ साल का विकल्प भरते हैं उनको ग्रेच्युटी का लाभ नहीं मिलता। कुछ शिक्षक विकल्प नहीं भरते। ऐसे में 60 साल की उम्र से पहले मृत्यु होने पर उनके परिवार को ग्रेच्युटी नहीं मिलती थी। इसमें से संशोधन को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। प्रदेश के पांच बस अड्डों को पीपीपी मोड पर विकसित किया जाएगा। इस बस अड्डों के डेवलपर्स को लेटर ऑफर इंटेंट जारी किए जाने के प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। बस अड्डे Kaushambi, Ghaziabad, Agra fort, Gomti Nagar, civil lines Prayagraj, पुराना गाजियाबाद में विकसित किए जाएँगे।
कुल 23 बस अड्डों का पीपीपी मोड पर निर्माण किया जाना है। राज्य सरकार बचे 18 बस अड्डों के लिए भी जल्द लेटर ऑफ इंटेंट जारी करेगी। प्रदेश में रक्षा एरोस्पेस सेक्टर में निवेश करने वाली कंपनियां अगर इंडस्ट्री लगाने के लिए लीज पर जमीन लेती है तो उन्हें स्टैंप ड्यूटी में छूट मिलेगी। इसके लिए कैबिनेट ने उत्तर प्रदेश रक्षा और एरोस्पेस इकाई और रोजगार प्रोत्साहन नीति 2018 के संशोधन में प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अभी तक इंडस्ट्री लगाने के लिए जमीन खरीदने पर स्टॉप ड्यूटी में छूट का प्रावधान है। कोषागारों और उपकोषागारों में डंप 6000 करोड़ रुपए मूल्य के भौतिक स्टैंपों के प्रयोग को राज्य सरकार बढ़ावा देगी। औद्योगिक विकास प्राधिकरणों और विकास प्राधिकरणों में इसके चलन को बढ़ाया जाएगा। खरीफ 2023 से रबी 2025-26 तक प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना और फसल बीमा योजना को लागू किया जाएगा। भवनों में अति विशिष्टियों के लिए नहीं लेनी होगी कैबिनेट की मंजूरी, मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली कमेटी लेगी निर्णय। उचित दर दुकानों में इलेक्ट्रॉनिक वेइंग मशीन और ई पास मशीन लगाने के लिए आरएफपी को मंजूरी। नोएडा में मयूर विहार फ्लाईओवर से महामाया फ्लाईओवर तक प्रस्तावित पाँच दशमलव नौ छह किलोमीटर एलिवेटेड रोड पर मुहर।